नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सचिन और आप देख रहे हैं एथिकल हैकिंग बिगिनर कोर्स। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले किंग ऑफ स्कैनिंग, जिसे हम Nmap बोलते हैं। Nmap को किस तरह से हम यूटिलाइज़ कर सकते हैं पेनिट्रेशन टेस्टिंग के लिए, या फिर आप ऐसा बोल सकते हैं कि एथिकल हैकर जब किसी नेटवर्क के अंदर जाता है सिक्योरिटी टेस्टिंग के लिए, तो जो most of the case tools वो यूज़ करता है उनमें टॉप फोर में से एक टूल होता है Nmap. तो Nmap आप ऐसा बोल सकते हैं कि पहली स्टेप होती है एथिकल हैकर के लिए या पेनिट्रेशन टेस्टिंग जब कोई टेस्टर करता है उसके लिए कि नेटवर्क के अंदर जो लाइव होस्ट मिले उनके नंबर ऑफ डिटेल वो निकाले, तो उसके लिए वो सबसे पहले Nmap यूज़ करता है। ऐसे ही हैकर भी करता है, जब हैकर किसी नेटवर्क के अंदर इंटर होता है तो वो सबसे पहले लाइव होस्ट को आइडेंटिफाई करता है, जो लाइव होस्ट मिलते हैं उनके सर्विस और उनके वर्जन को वो डिस्कवर करता है, फिर वो ट्राई करता है कि जो नंबर ऑफ सर्विसेज उसे मिली है उनके वर्जन यदि वल्नरेबल है तो उसे वो एक्सप्लॉइट करे और इस पीसी को कॉम्प्रोमाइज़ करके उसका डेटा वो एसेस कर पाए। आज इसी वीडियो में हम समझने वाले हैं कि Nmap को हम किस तरह से यूटिलाइज़ कर सकते हैं। ये एक इम्पॉर्टेंट टूल है, आप इसे अच्छे से समझिएगा। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ये कमांड आपको देना है apt install nmap। अब देखिए काली लाइनक्स के अंदर Nmap बाय डिफ़ॉल्ट इंस्टॉल आता है, आपको इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। बट यदि आप इसे वन टू में यूज़ करना चाहें तो आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं, आप रेड हैट में यूज़ करना चाहें तो इंस्टॉल कर सकते हैं, या आप सेंटोस में यूज़ करना चाहें तो इंस्टॉल कर सकते हैं। Nmap विंडोज़ के लिए भी अवेलेबल है, आप उसको भी यूटिलाइज़ कर सकते हैं। मेरा ओपिनियन है कि Nmap आप लाइनक्स पर यूज़ करें तो ज़्यादा बेटर होगा, क्योंकि Nmap के साथ हमें कुछ और टूल यूज़ करना पड़ सकता है, इसलिए हम लाइनक्स पे इसे यूटिलाइज़ करते हैं। चलिए अब Nmap का मैं आपको सबसे पहले वर्जन दिखा देता हूँ। तो Nmap हाइफन हाइफन वर्जन, आप देख पाएंगे Nmap का जो वर्जन है वो आपको बताया गया है। मेरा जो करंट Nmap का वर्जन रनिंग में है इसको 7.8.0 है। Nmap की ऑफिशियल वेबसाइट भी आपको दिख रही है, इस वेबसाइट पे जाकर आप Nmap की मच मोर डिटेल ले सकते हैं। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि Nmap को हम किस तरह से यूटिलाइज़ कर सकते हैं। तो सिंपल है, Nmap आपको लेना है, उसके बाद में कोई भी डोमेन नेम आप दे सकते हैं यदि आपके पास डोमेन नेम है हो तो। मान लीजिए मैंने गूगल डॉट कॉम दिया तो गूगल डॉट कॉम के जितने भी नंबर ऑफ पोर्ट्स ओपन होंगे ये हमें बता देगा कि by default top most use 1000 port को स्कैन करता है। आप देख सकते हैं इसने हमें आउटपुट ला कर दिया, गूगल की जो नंबर ऑफ पोर्ट्स ओपन थे उनकी डिटेल इसने दी। आप इसी तरह से मल्टीपल डोमेन भी डिफाइन कर सकते हैं, आप चाहे तो मल्टीपल डोमेन डिफाइन कर दें।
आप देख पाएंगे इसका भी ये हमें आउटपुट ला कर देगा। देख सकते हैं इसने गूगल डॉट कॉम का भी आउटपुट हमें दिया है, फेसबुक डॉट कॉम का भी दिया है। अब मैं आपको इसका Nmap का हेल्प दिखा देता हूँ, तो आप अच्छे से समझ पाएंगे कि हम अभी क्या डिस्कस करने वाले हैं। मैं कोशिश करूँगा इस वीडियो में आपको कम्प्लीटली Nmap बता पाऊँ। सबसे पहले हम बात करेंगे कि टारगेट को किस तरह से हम डिफाइन कर सकते हैं, या you can say कि किस तरह से Nmap के अंदर हम टारगेट को इनपुट की तरह दे सकते हैं या एक लिस्ट की तरह दे सकते हैं, तो उसको हम ज़रा देखते हैं। तो पहला तो मैंने आपको बताया कि आप डायरेक्टली डोमेन नेम देख सकते हैं, जैसे एग्जांपल में इन्हें हमें बताया है। दूसरा आप आईपी एड्रेस दे सकते हैं, तो नंबर ऑफ आईपी आप देख पाएंगे। तो सिंपल है, Nmap हमने लिया, आप डायरेक्टली आईपी दे दीजिए जिसे भी आप स्कैन करना चाहते हैं, स्पेस दीजिए, दूसरा आईपी आप दे दीजिए। मान लीजिए मुझे इसका दूसरा जो आईपी है उसे भी स्कैन करना है, और तीसरा आईपी भी मैंने दे दिया। आप देख पाएंगे इन तीन आईपी को ये स्कैन करके हमें आउटपुट ला कर देगा। जैसा कि आप देख सकते हैं इसने इन तीनों आईपी को स्कैन करा है और हमें आउटपुट ला कर दिया है। अब मान लीजिए मुझे पूरा नेटवर्क स्कैन करना है, तो आप नेटवर्क डिफाइन कर सकते कुछ इस तरह से। तो ये पूरा नेटवर्क स्कैन करके आपको आउटपुट ला कर देगा कि नेटवर्क के अंदर जितने भी नंबर ऑफ आईपी है उनको ये स्कैन करेगा। बाय डिफ़ॉल्ट ये 1000 पोर्ट को स्कैन करेगा, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया। आप देख पाएंगे आठ होस्ट अप थे और उनको स्कैन करके इसने आउटपुट ला कर दिया। आगे हम चलते तो आई थिंक आपको ये दोनों चीज़ें क्लियर हो गई होगी कि आप डोमेन नेम भी दे सकते हैं एज वेल एज नेटवर्क भी डिफाइन कर सकते हैं। उसके बाद आप इस तरह से रेंज में भी आईपी दे सकते हैं, तो मैं आपको इसको भी बता देता हूँ। तो one ninety two one sixty eight one dot, मैंने कहा मुझे 200 से स्कैनिंग स्टार्ट करनी है और मुझे स्कैन करना है 254 तक। आगे मैं कमांड मेंशन कर देता हूँ इसको Nmap. आप देख पाएंगे करीबन ये 54 आईपी स्कैन करने वाला है। इसका जो आउटपुट आएगा उसे हम देखते हैं। आप देख सकते हैं इसने 55 आईपी स्कैन करा है, इसमें से 7 अप थे, बाकी डाउन थे। तो आप इस तरह से रेंज भी डिफाइन कर सकते हैं। आगे हम चलते, हम सिलेक्टेड आईपी को भी स्कैन कर सकते हैं, तो आप कॉमा दे दे के आईपी दे सकते हैं इसे, जिस भी आईपी को आप स्कैन करना चाहे तो ये उसके अकॉर्डिंग आपको स्कैन करके ला देगा। आप देख सकते हैं मैंने करीबन 4 आईपी दिया है, इन चारों को स्कैन करके ये हमें ला के देगा। आगे हम चलते हैं, अब हम एक लिस्ट बनाने वाले हैं, तो लिस्ट या फिर हमने लास्ट टाइम जो लिस्ट बनाई थी उसे भी आप यूटिलाइज़ कर सकते हैं। तो आईपी हाइफन लिस्ट शायद हमने बनाया था, तो इन आईपीस को भी हम यूटिलाइज़ कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट, या फिर आप अपनी एक नई लिस्ट बना लें। तो मैं एक नई लिस्ट बना देता हूँ, तो V I M I P dot T X T.
सॉरी, ये फाइल मेरे पास पहले से ही है। हम एक काम करते I P hyphen one dot T X T नाम से एक फ़ाइल बना देते हैं और इसके अंदर नंबर ऑफ I P हम मेंशन कर देते हैं। जो भी I P आप देना चाहे दे सकते। जनरली ये तब हम यूज़ करते हैं जब लाइव होस्ट हम आइडेंटिफाई कर लेते, उसके बाद हम लिस्ट बनाते लाइव होस्ट की और उसको यहाँ हम यूटिलाइज़ करते। तो जो आपने लिस्ट बनाई होगी लाइव होस्ट को डिटेक्ट करके वो आप यहाँ दे सकते। मैं अभी मैनुअल दे रहा हूँ, मैं सेव कर रहा हूँ और बाहर आ रहा हूँ। अब हमारे पास Nmap का एक स्विच है जिससे हम लिस्ट इसे दे पाएंगे। आप देख सकते हैं आई कैपिटल एल आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इनपुट फाइल नेम आप दे दे तो ये लिस्ट ले लेगा और उन I Ps को ये स्कैन कर लेगा। तो Nmap hyphen I capital L जो हमारे पास लिस्ट थी I P hyphen one dot T X T, then enter आप करें तो जो भी आपने लाइव होस्ट को आइडेंटिफाई करके लिस्ट बनाई थी ये उसको यूटिलाइज करके स्कैन कर लेगा। आप देख सकते हैं उन सारे I Ps को इसने स्कैन करा जो मैंने उस फाइल के अंदर मेंशन करा। स्पेशली मैंने तीन I P या चार I P दिए थे, बट उसमें से तीन ही अब थे, एक डाउन था। आगे हम चलते, अब हम बात करते आई कैपिटल आर की। तो ये क्या करता है, रेंडमली I P को चूज़ करता है और स्कैनिंग स्टार्ट कर देता है। तो Nmap आपको लेना है, हाइफन आई कैपिटल आर आपको लगाना है। तो आप देख पाएंगे ये रेंडमली I P scan करेगा, लेकिन आपको फिगर देना है कितने I P scan करना है। तो हमने टेन दिया है, तो ये करीबन दस I P को रेंडमली स्कैन करेगा। आप देख पाएंगे ये सर्च करेगा कुछ I Ps को, बाय डिफ़ॉल्ट वो ओवर the लेन ही होंगे, पब्लिक I P को यूटिलाइज करता है ये। आप देख सकते हैं सर रैंडम एक I P choose करा है और उसके अकॉर्डिंग इसने स्कैनिंग करा है। दस I P इसने ट्राई करे, उसमें से लेकिन उसे एक ही I P अब मिला जिसे इसने स्कैन करा है और हमें आउटपुट लाकर दिया है। अब आगे हम चलते, आगे हम बात करते हैं एक्सक्लूड की। अब मान लीजिए मुझे एक पर्टिकुलर I Ps को स्कैन नहीं करना है तो हम उसे एक्सक्लूड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हमने पूरा नेटवर्क डिफाइन कर दिया, लेकिन इस नेटवर्क में से कुछ आईपी मुझे एक्सक्लूड करना है, तो हाइफन हाइफन आप एक्सक्लूड को यूटिलाइज कर सकते हैं। इसके बाद आप आईपी एड्रेस मेंशन कर दें किस आईपी को आप स्कैन नहीं करना चाहते। मैं चाहता हूँ 200 आईपी स्कैन ना हो, तो उसके अलावा बाकी आईपी ये स्कैन करेगा, 200 को ये स्कैप कर देगा। आप देख पाएंगे ये हमें आउटपुट ला कर देगा। आप देख सकते हैं इसने हमें आउटपुट ला कर दिया है, इसने 200 को स्केप करा होगा, बाकी आईपीस को इसने स्कैन किया होगा। आगे हम चलते, इसी तरह से आप पूरा रेंज भी डिफाइन कर सकते हैं। तो मैंने इस तरह से इसे रेंज दे दिया है। आप देख पाएंगे 205 आईपी इसने स्कैन करे, उसमें से करीबन इसे दो ही अप मिले और उसका इसने आउटपुट हमें दिया, जैसा कि आप देख सकते हैं। आगे हम चलते, अब मान लीजिए मुझे एक्सक्लूड करना है फाइल से, तो एक्सक्लूड फाइल आपको एक स्विच मिलेगा, आपने जो फाइल बनाई थी उन्हें छोड़कर ये स्कैन करेगा। तो हमने एक फ़ाइल बनाई थी I P hyphen one dot T X T, तो आप देख पाएंगे इस फाइल के अंदर जितने भी हमने I P दिए थे ये उन्हें एक्सक्लूड करके बाकी जो रिमेनिंग I P है उनको स्कैन करेगा। देख सकते इसने करीबन तीन I P exclude करा है और बाकी I P को स्कैन करा है। तो आप इस तरह से टारगेट को डिफाइन कर सकते। मैंने आपको पॉसिबल वे सारे बताए। अब आगे हम कंटिन्यू करते। होस्ट डिस्कवर हमने इसके पहले के वीडियो में समझा था। अब बात करने वाले हम पोर्ट को किस तरह से डिफाइन किया जा सकता है, लेकिन हम इसके पहले एक स्विच समझने वाले इसको वर्बस मोड। मान लीजिए मैंने Nmap की कमांड दी और एक पर्टिकुलर आईपी को स्कैन करा, जो कि आप देख सकते हैं इसका इसने हमें आउटपुट ला दिया। इसने बैकग्राउंड में क्या स्टेप ली वो भी हमें जानना है, तो उसके लिए है हम हाइफन वी स्विच का यूज़ करते हैं। तो वी स्विच वर्बस मोड होता है, ये हमें हर एक स्टेप बता देगा जो भी ये बैकग्राउंड में करेगा। आप देख सकते हैं पहले जो आउटपुट आया था वो डायरेक्टली इसने हमें आउटपुट दिया था। अब हमने वर्बस मोड लिया है, उसके अकॉर्डिंग आप देख पाएंगे इसने सबसे पहले आर्प पिंग करा है, जिससे इसने लाइव होस्ट को आइडेंटिफाई करा है। उसके बाद इसने हमने जो आईपी दिया था उसका इसने नेम सर्च करा, उसके बाद इसने सिंग स्कैनिंग स्टार्ट करी और करीबन हज़ार पोर्ट को स्कैन करा है, जैसा कि आप देख सकते हैं। इसने पूरा आउटपुट हमें ला कर दिया है। अब मान लीजिए हमें इसका very very verbose mode use करना है, तो आप डबल वी यूज़ कर सकते हैं, तो ये very very verbose mode use कर लेगा। अब मान लीजिए आपने स्कैनिंग स्टार्ट कर दी लेकिन वर्बस मोड आपने यूटिलाइज नहीं करा, तो आप वी दबा दीजिए, तो ये इमीडिएटली उसे वर्बस मोड में कन्वर्ट कर देता है। अब देखिए ये जल्दी से स्कैन कर दे रहा है। मैं एक पब्लिक आईपी लेता हूँ, उसमें शायद टाइम लगेगा इसे स्कैनिंग करने में। आप बी दबाइए तो ये verbose mode by default enable कर देता है। आप देख सकते हैं वर्बस मोड हमने इनेबल करा था, उसके अकॉर्डिंग इसने हमें आउटपुट दिया। आप देख पाएंगे वर्बस मोड इनेबल हो चुका है और उसने बताया कि जो पोर्ट इनेबल था उसकी डिटेल इसने दी। चलिए आगे हम चलते हैं। अब जब आप Nmap को यूटिलाइज करते तो ये टॉप मोस्ट यूज 1000 पोर्ट को स्कैन करता है। जैसा कि वर्बस मोड में इसने हमें बताया कि ये टॉप मोस्ट यूज 1000 पोर्ट को स्कैन कर रहा है। अब लेकिन हमारे पास पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस पोर्ट्स होते हैं, तो हमारे ऊपर डिपेंड करता है हम कितने पोर्ट स्कैन करना चाहते हैं, ये हम सारे ही चाहते हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ आप किस तरह से इसे डिफाइन कर सकते हैं। तो इसके लिए आप हाइफन पी स्विच को यूज़ कर लें। तो हम आईपी के पहले इसे डिफाइन कर देते हैं, वो ज़्यादा बेटर रहता है। तो हाइफन पी हमने डिफाइन करा, हमने कहा हमें एक ही पोर्ट स्कैन करना है, पोर्ट नंबर 80। तो ये पोर्ट नंबर 80 को स्कैन करके आउटपुट ला कर देगा।
इसी तरह से हमने कहा 443 को स्कैन करना है तो ये उसको स्कैन करके ला कर देगा। और हमने कहा कि हमें नंबर ऑफ पोर्ट डिफाइन करना है, आप उन्हीं को स्कैन करिए, तो ये उनको स्कैन करके ला कर देगा। तो आप इस तरह से पोर्ट भी डिफाइन कर सकते हैं। आप चाहे तो रेंज में भी दे सकते हैं। मान लीजिए मैंने 443 से रेंज स्टार्ट करा और 450 तक दे दिया, तो आप देख पाएंगे इसने उन सारे पोर्ट्स को स्कैन करके हमें लाकर दिया है। आप इसी तरह से एक और स्विच यूटिलाइज कर सकते हैं, इसको हाइफन हाइफन टॉप पोर्ट्स, हमने कहा 10 हमें स्कैन करना है, तो जो टॉप मोस्ट यूज 10 पोर्ट है ये उन्हें स्कैन करेगा। आप देख पाएंगे इसने 10 पोर्ट स्कैन करा है। अब हमने कहा कि टॉप मोस्ट यूज़ आप 100 पोर्ट स्कैन कीजिए, तो ये 100 पोर्ट स्कैन करके ला कर देगा। हमने कहा अब टॉप मोस्ट यूज़ 500 स्कैन करिए, तो 500 स्कैन करके ला कर देगा। और आप चाहो तो 5000 भी स्कैन इससे करा सकते हो। तो डिपेंड करता है आपकी रिक्वायरमेंट पर। मेरा ओपिनियन तो यही है कि आप सारे पोर्ट स्कैन कीजिए। तो हाइफन पी स्पेस आपको देना है, देन उसके बाद आपको पोर्ट डिफाइन करना है 1 से लेकर, तो हमारे पास पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस पोर्ट होते हैं। यदि जीरो काउंट नहीं कर रहे तो आप इसे 35 कर दे, ये स्कैन करके आपको ला कर देगा। आप देख सकते हैं इसने जो नंबर ऑफ पोर्ट स्कैन करे उसकी डिटेल मैं आपको बता देता हूँ। तो पैंसठ हज़ार पाँच सौ पैंतीस पोर्ट हमने दिए इसे, इसने सारे पोर्ट स्कैन करे। आप इसी तरह से इसे जीरो भी कर सकते हैं। तो अब ये 36 पोर्ट स्कैन कर रहा है, आप देख सकते हैं। आप चाहे तो पी के बाद आईफन लगा सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग ये सारे पोर्ट स्कैन करता है। तो जब हम आईफन डिफाइन करते हैं तो ये पैंसठ हज़ार पाँच सौ पैंतीस पोर्ट को बाय डिफ़ॉल्ट स्कैन करता है, जीरो को स्केप कर देता है। यदि आप जीरो डिफाइन करना चाहें तो डिफाइन कर सकते हैं। आगे हम चलते हैं। मान लीजिए मुझे पोर्ट नहीं पता है, सर्विस का नाम पता है, तो मैंने यहाँ डिफाइन कर दिया एच टी टी पी, तो एच टी टी पी के ये सारे पोर्ट स्कैन करेगा। अब हमने कहा एच टी टी पी के स्टार हो सकता है, तो वाइल्ड कार्ड हमने लगा दिया कि एच टी टी पी से सर्विस को जहाँ भी मैच किया जाएगा उनके सारे पोर्ट ये स्कैन करके लाकर हमें देगा। इसी तरह से आप आगे भी डिफाइन कर सकते हैं एफ टी पी, तो एफ टी पी के ये पोर्ट स्कैन करेगा और हमने यदि स्टार लगा दिया तो एफ टी पी से मिलते जुलते सारे पोर्ट स्कैन करेगा। तो डिपेंड करता है आपकी रिक्वायरमेंट पर आप कैसा इसे यूटिलाइज करना चाहें। मान लीजिए मुझे टीसीपी और यूडीपी दोनों ही पोर्ट स्कैन करना है। बाय डिफ़ॉल्ट ये सारे टीसीपी स्कैन कर रहा था अब तक, अब हमें टीसीपी और यूडीपी दोनों को स्कैन करना है, तो हम इसको डिफाइन कर सकते हैं। तो nmap hyphen v verbose mode hyphen p और कैपिटल टी मैंने लिया टीसीपी के लिए। मैंने एक पोर्ट डिफाइन कर दिया, मुझे 443 को स्कैन करना है, कॉमा 445 को स्कैन करना है और पोर्ट नंबर 80 को स्कैन करना है। देन कॉमा हमने लगाया और यूडीपी भी डिफाइन कर दिया। यूडीपी का पोर्ट नंबर 53 हमें स्कैन करना है और टारगेट आईपी हमने दे दिया जिसे हम स्कैन करना चाहते हैं। अब देखिए मैं जैसे इसे एंटर करता हूँ तो ये मुझे टीसीपी का आउटपुट तो लाकर दे रहा है बट यूडीपी का नहीं दे रहा है। इसके लिए ये मुझे एक स्विच यूज़ करना होगा, इसको hyphen small S capital U, ये यूडीपी स्कैन करेगा, टीसीपी स्कैप कर देगा। अब देख सकते हैं इसने यूडीपी स्कैन करा है लेकिन टीसीपी स्कैन नहीं करा है। आप इसी तरह से टीसीपी और यूडीपी दोनों ही चाहते हैं तो एस कैपिटल एस आप यूज़ कर ले, जिससे आपका टीसीपी भी स्कैन हो जाएगा और यूडीपी भी स्कैन हो जाएगा। आप देख सकते हैं दोनों ही पोर्ट इसने स्कैन करा है, टीसीपी के भी पोर्ट इसने स्कैन करे एज वेल एज यूडीपी के भी पोर्ट इसने स्कैन करा है और हमें आउटपुट दिया है। आगे हम चलते, अब हम बात करते हैं कि कितने टाइप के स्कैन हम यूटिलाइज कर सकते हैं या इसे आप स्कैनिंग टेक्निक भी बोल सकते हैं, राइट। तो इसमें S capital S, S capital T, S capital A और एस कैपिटल यू, ये तीन या चार मैं आपको समझाने वाला हूँ। इसे ज़रा हम देखते हैं। तो सबसे पहले मैं बात कर रहा हूँ एस कैपिटल एस की। अब देखिए इसमें थ्री वे हैंडशेक यूटिलाइज होगा, तो मैं आपको इनकी जो डिटेल है उसे दिखाने के लिए मैं वायरशार्क यूटिलाइज करने वाला हूँ। तो मैं वायरशार्क पर जा रहा हूँ, यहाँ मैं आईपी फिल्टर कर लेता हूँ। तो IP dot A double D R, जो मेरा आईपी है आज is call one dot two zero three, right. चलिए तो मैं आपको पहले इसे दिखा देता हूँ ये किस तरह से काम करता है। तो एस कैपिटल एस, यदि इसकी यदि आप बात करेंगे तो इसे बोला जाता है टीसीपी सिंग स्कैन, राइट। तो टीसीपी सिंग स्कैन हम करने वाले हैं। हमने इसे एंटर करा, अगेन ये top most use 1000 port scan करेगा और इसने स्कैन कर भी दिया। मैं यहाँ पे आपको कुछ पोर्ट को फिल्टर करके दिखा देता हूँ। तो हमने कहा T C P dot port equal to eighty. आप देख सकते मेरे आईपी से टारगेट आईपी पर एक सिंक्रोनाइज पैकेट गया है। पोर्ट नंबर 80 पर ये पैकेट गया है, क्योंकि मैंने 80 को ही फिल्टर करा था इसलिए वही दिखा रहा है हमें। तो एक रैंडम पोर्ट का मेरे पीसी का यूटिलाइज हुआ है और सामने वाले के पोर्ट नंबर 80 पर ये पैकेट गया है। सामने वाले ने उसका एक्नॉलेजमेंट एंड सिंक्रोनाइज हमें दिया है। देन हमारे पीसी ने उसे रीसेट पैकेट भेज दिया है। अब देखिए सामने वाले से हमें रिप्लाई मिला है एक्नॉलेजमेंट प्लस सिंक्रोनाइज, जिससे हमारे Nmap ने ये कंसिडर करा कि इसका पोर्ट ओपन है।
राइट। और रीसेट भेज दिया जिससे कि इसका थ्री वे हैंडशेक कंप्लीट नहीं हुआ। देखिए जब भी थ्री वे हैंडशेक कंप्लीट होता है तो हमारा जो भी आईपी होता है सर्वर के लॉक में अपेयर हो जाता है। तो हम नहीं चाहते कि हमारा आईपी सर्वर के लॉक में अपेयर हो, तो हम थ्री वे हैंडशेक कंप्लीट नहीं करते। तो बाय डिफ़ॉल्ट जब हम सिंग स्कैन करते हैं तो या आप Nmap नॉर्मली भी यूज़ करेंगे तो वो सिंग स्कैन ही करता है, जिससे थ्री वे हैंडशेक कंप्लीट नहीं होता है। इसमें जो हमें रिजल्ट मिलता है उसकी एक्यूरेसी कम हो सकती है, लेकिन ये थ्री वे हैंडशेक कंप्लीट नहीं करेगा, जिससे एक एडवांटेज हमें ये मिलेगा, हमारा आईपी सर्वर के लॉक में अपेयर नहीं होगा, राइट। तो आप यहाँ देख सकते हैं थ्री वे हैंडशेक कंप्लीट नहीं हुआ है, जिससे कि हमें ये पता चल गया है कि इसका पोर्ट ओपन है, एज वेल एज हमारा आईपी उसके लॉक में अपेयर भी नहीं हुआ है। आगे हम चलते हैं, अगला जो होता है उसकी हम बात करते हैं, इसको एस कैपिटल टी, इसको कनेक्ट स्कैन। अब कनेक्ट स्कैन में क्या होता है इसे आप ज़रा देखिएगा। मैंने अगेन उसी पोर्ट को फिल्टर करके आपको दिखाया है। मेरे आईपी से सामने वाले आईपी पर एक पैकेट गया है, इसको सिंक्रोनाइज पैकेट। सामने वाले आईपी मतलब टारगेट आईपी से हमें सिंक्रोनाइज प्लस एक्नॉलेजमेंट मिला है, जो कि आप देख सकते हैं। फिर हमने अपना एक्नॉलेजमेंट सेंड कर दिया, मतलब ये कम्प्लीटली थ्री वे हैंडशेक कंप्लीट हो चुका है, जो भी कम्युनिकेशन था वो कंप्लीट हो गया, एज वेल एज हमारा जो आईपी है वो सर्वर के लॉक में भी अपेयर हो गया। लेकिन इसमें जो हमें आउटपुट मिलता है उसकी एक्यूरेसी ज़्यादा होती है, क्योंकि ये कंप्लीट थ्री वे हैंडशेक होने के बाद हमें आउटपुट ला कर देता है। आगे हम चलते, अगला जो स्विच है उस पर हम आते, इस कॉल कैपिटल ए, ये एक्नॉलेजमेंट आप बोल सकते हैं, इसने एक्नॉलेजमेंट सेंड करा और सामने वाले ने हमें रीसेट सेंड कर दिया। आप देखिएगा जब हमने एस कैपिटल ए को यूटिलाइज करा तो इसने एक भी पोर्ट हमें नहीं ला कर दिया, क्योंकि इसने एक्नॉलेजमेंट पैकेट सेंड करा टारगेट पर और उसने हमें रीसेट दिया है। अब इसी तरह से मान लीजिए हमें यूडीपी स्कैन करना है, तो आप यूडीपी डिफाइन कर दे तो एस कैपिटल यू ये यूडीपी पोर्ट्स को स्कैन करता है। आप देख पाएंगे ये यूडीपी को स्कैन कर रहा है, तो मैं आपको यहाँ से यूडीपी को भी फिल्टर आउट करके दिखा देता हूँ। तो यूडीपी हमने एंटर करा, आप देख सकते हैं मेरे पीसी से कंटिन्यू यूडीपी पोर्ट्स पर रिक्वेस्ट सेंड की जा रही है। ये by default top most use 1000 UDP port को यूज़ करेगा, क्योंकि हमने पोर्ट डिफाइन नहीं करा। ये काफ़ी ज़्यादा समय ले लेगा, इसलिए मैं इसे रोक रहा हूँ। मैं एक पोर्ट डिफाइन कर देता हूँ। तो इसके लिए अगेन हम हाइफन पी को यूटिलाइज कर सकते हैं। हमने पोर्ट दिया 53, comma sixty eight, comma sixty seven, comma sixty nine। ये कुछ पोर्ट्स है जो यूटिलाइज होते हैं कॉमनली। इसमें से एक डीएचसीपी का है, एक डीएनएस का है। जैसा आप देख सकते हैं डीएचसीपी।
एंड डोमेन आप बोल सकते। तो डीएनएस इस पर ओपन है, डीएचसीपी इस पर अवेलेबल नहीं है। बाकी इसने टीएफटीपी का भी हमने पोर्ट दिया था, उसे फिल्टर इसने हमें बताया है। तो जब हम स्कैनिंग करते हैं तो हमें तीन चीज़ें मिलती है, या तो पोर्ट ओपन होगा, या तो पोर्ट क्लोज होगा, या तो पोर्ट फिल्टर होगा। आप इन तीनों को मैं आपको समझा देता हूँ। तो इसके लिए हम Nmap के आउटपुट को ज़रा समझेंगे। तो इसमें हमें आउटपुट एक कैटेगरी मिलेगा जिसे मैं आपको समझाने वाला हूँ। तो आउटपुट को ज़रा हम समझते हैं। इसमें पहला जो स्विच मैं आपको बता रहा हूँ इसको हाइफन हाइफन रीजन, तो इसे हम ज़रा यूटिलाइज करते हैं। सबसे पहले मैं टीसीपी पे आपको लेके जा रहा हूँ। हमने कनेक्ट स्कैन करा और एक पोर्ट डिफाइन कर दिया, इसको हाइफन पी पोर्ट नंबर 80। इसमें हमने लास्ट में ऐड कर दिया हाइफन हाइफन रीजन। अब देखिए इसका पोर्ट नंबर 80 इसने हमें बताया कि ओपन है। क्यों ओपन है उसका रीजन भी दिया कि ये सिंक्रोनाइज और एक्नॉलेजमेंट सामने वाले ने हमें सेंड करा है, इसलिए ये ओपन है। आप वायरशार्क पे भी इसे देख सकते हैं। तो मैं अगेन फिल्टर कर रहा हूँ, तो T C P dot port equal to eighty. मैं थोड़ा इसे क्लियर कर देता हूँ। अब वापस देखिएगा, हमने सिंक्रोनाइज भेजा, सामने से एक्नॉलेजमेंट भी सिंक्रोनाइज हमें मिला, एज वेल एज हमने उसका एक्नॉलेजमेंट भी भेजा, थ्री वे हैंडशेक कंप्लीट, जिससे ये पता चला कि ये पोर्ट ओपन है। स्पेशली हमें Nmap ये बता रहा है कि सामने वाले ने इसे सिंक्रोनाइज एंड एक्नॉलेजमेंट सेंड करा था, राइट। इसी तरह से हमने इसमें डिफाइन कर दिया पोर्ट नंबर 81 जो कि क्लोज है। क्यों क्लोज है? कनेक्शन रिफ्यूज। अब यहाँ देखिए 81 में फिल्टर कर रहा हूँ, आप देख पाएंगे मैंने उसे सिंक्रोनाइज पैकेट भेजा, बट सामने वाले ने हमें रीसेट और एक्नॉलेजमेंट भेज दिया, इसका मतलब पोर्ट क्लोज है। अब देखिए जो आईपी हमारे पास है इसमें मैं आपको फिल्टर्स नहीं दिखा सकता हूँ क्योंकि ये पर्टिकुलर जो आईपी है ये मेटास्प्लॉइटेबल मशीन का है, तो इस मशीन के अंदर फायरवॉल नहीं है जिसकी वजह से हम इसे फ़िल्टर नहीं कर सकते। इसके लिए मैं आपको विंडोज़ 7 पर लेकर जा रहा हूँ। आप इसके फायरवॉल का सेटिंग पहले देख लें। तो मैं पहले आपको इसका आईपी दिखा देता हूँ। तो सीएमडी मैंने करा, हमने इसे आईपी कॉन्फ़िग करा है। आप आईपी देख सकते हैं, इसका आईपी 192.168.1.204 है। हम इसके फायरवॉल की सेटिंग देखते हैं, तो उसके लिए कंट्रोल पैनल पे हम चलते हैं। फायरवॉल आप पहले देखिएगा, इसका अभी डिसेबल है, राइट। तो हम 204 को स्कैन करते हैं और देखते हैं हमें क्या आउटपुट मिलता है। तो हमने अगेन इसके करीबन top most use 1000 port scan करें आप देख सकते हैं ये नंबर ऑफ पोर्ट ओपन थे, राइट। अब हम ये चाहते हैं कि पोर्ट फिल्टर हम करते हैं, तो इसके लिए हमने फायरवॉल को डिफ़ॉल्ट सेटअप पे डाल दिया, जिससे कि ये सारे पोर्ट को फिल्टर कर देगा। इट मीन्स हमारा जो पैकेट है अब विंडोज़ 7 तक नहीं पहुंच पाएगा, बीच में फायरवॉल उसे रोक लेगा। आप देख पाएंगे अभी शायद हमें बताएगा कि सारे के सारे जो पोर्ट है वो फिल्टर है। मैं आपको इस आईपी को वायरशार्क पे दिखा देता हूँ। तो इसका जो आईपी था 204 था। हमने सबसे पहले पोर्ट नंबर 80 को चेक करा, क्योंकि जब हमने इसके पहले स्कैन करा था तो थ्री वे हैंडशेक कंप्लीट हुआ था। लेकिन अब जो मैं स्कैन कर रहा हूँ इसमें हमने दो बार सिंक्रोनाइज पैकेट भेजा है, लेकिन हमें किसी तरह का आउटपुट नहीं मिला है। यदि आउटपुट नहीं मिलता है तो ये हमें बताता है कि सारे के सारे पोर्ट फिल्टर है, 999 पोर्ट फिल्टर्स है, लेकिन एक पोर्ट इसमें कहीं ना कहीं फायरवॉल में अलाउ होगा, जिसकी वजह से हमें ओपन मिल रहा है, राइट। तो आप इसको देखिए, मैंने 23 को फिल्टर आउट करा, आप देख पाएंगे यहाँ पे थ्री वे हैंडशेक कंप्लीट हुआ है। दूसरी बार भी मैं इसे वापस से स्कैन कर रहा हूँ, केवल एक पोर्ट में डिफाइन कर देता हूँ इसको लाइफन पी ट्वेंटी थ्री। आप देखिएगा ये थ्री वे हैंडशेक कंप्लीट करेगा और हमें आउटपुट भी ला कर देगा। आप देख सकते हैं सिंक्रोनाइज पैकेट गया, उसका एक्नॉलेजमेंट में सिंक्रोनाइज मिला, देन उसके बाद आप एक्नॉलेजमेंट देख सकते हैं हमारे पीसी ने उसे दिया या Nmap ने दिया, और फिर रीसेट सेंड करा गया है, राइट। आप देख पाएंगे इसने हमें ओपन पोर्ट बताया है, लेकिन इसे भी यदि हम डिसेबल कर दें फायरवॉल के एडवांस सेटअप पे जाकर, इसमें कहीं ना कहीं आपके टेलनेट का पोर्ट अलाउ किया गया है। आप देख सकते हैं टेलनेट अलाउ है, मैं इसे डिसेबल कर रहा हूँ। अब हम इसे स्कैन करेंगे तो ये फ़िल्टर हमें बताएगा। आप देख सकते हैं ये फ़िल्टर हो चुका है। ऐसा क्यों, वो भी आप समझिए। हमने इसे सिंक्रोनाइज पैकेट भेजा और दो बार भेजा, लेकिन दोनों बार हमें किसी तरह का आउटपुट नहीं मिला। अब देखिए ये सिंपल है कि यदि हम स्कैन करते हैं और सामने से हमें सिंक्रोनाइज विद एक्नॉलेजमेंट मिलता है तो पोर्ट ओपन है, और रीसेट और एक्नॉलेजमेंट मिलता है तो पोर्ट क्लोज है, और हमें कुछ नहीं मिलता है तो पोर्ट फिल्टर है, राइट। आगे हम चलते हैं, बात करते हैं वर्जन डिटेक्शन की। यदि आप चाहते हैं कि आप टारगेट, अ, पीसी का जो भी सर्विस रनिंग में उसका वर्जन भी डिटेक्ट करना चाहते हैं, इसके लिए जो हम स्विच यूज़ करेंगे इसको लाइफन एस कैपिटल बी।
अब इसके साथ मैंने आईफोन एस कैपिटल टी इसलिए यूटिलाइज़ करा है क्योंकि हम कनेक्ट स्कैन करना चाहते हैं। कनेक्ट स्कैन करने से ही हमें उसकी एक्यूरेसी के साथ रिजल्ट मिलता है। हाँ, ये एक डिसएडवांटेज है कि हमारा आईपी उसके लॉक में अपेयर हो जाता है, लेकिन आप यदि ऑथराइज है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम एंटर करते, आप देखेंगे टॉप मोस्ट यूज 1000 पोर्ट का ये स्कैन करेगा और एज वेल एज हमें उसके वर्जन की भी डिटेल देगा। शायद हमारा फायरवॉल इनेबल है इस आईपी पर, हम फायरवॉल को ऑफ करते हैं। अब देखिए जो सर्वर्स होते हैं उनमें फायरवॉल में पोर्ट फिल्टर होते हैं क्योंकि वो सर्विसेज को सर्व करते हैं। तो ये तो मैंने आपके लिए समझाया था इसलिए मैंने ऑफ करा था। अब हम वापस उसे स्कैन करके देखते हैं। जो अपना आईपी था वो 4 था, राइट। तो आप इसका आउटपुट देख पाएंगे, नंबर ऑफ पोर्ट हमें मिले हैं एज वेल एज उसका ये हमें वर्जन डिटेक्ट करके भी बताएगा। आप देख सकते हैं इसने हमें आउटपुट ला कर दिया है, एज वेल एज इसने सर्विसेज का हमें वर्जन भी आउटपुट में दिया है। जैसा आप देख सकते हैं इस पर आई एस का 7.5 रनिंग में है, एज वेल एज एच टी का 2.0 इस पर रनिंग में है और बाकी डिटेल आप देख सकते हैं। इसी तरह से मैंने आईपी चेंज करा। अब इस आईपी का हम वर्जन डिटेक्शन चाहते हैं, इसमें 23 सर्विसेज रनिंग में। ये मेटास्प्लॉइटेबल 2 बॉक्स मैंने इस पर कॉन्फ़िगर किया है, आप भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं, वन अप पर ये अवेलेबल है। आप देख सकते हैं इसने हमें आउटपुट में दिया है डिटेल, जो कि आप देख पाएंगे वर्जन के साथ हमारे पास आउटपुट आया है। इसी तरह से आप चाहे तो इसका ओएस डिटेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए जो हम स्विच यूज़ करेंगे इसको कैपिटल ओ, तो कैपिटल ओ से ये हमें आउटपुट में ओएस भी ला कर देगा। आप देखिएगा ये हमें लाइनक्स ओएस बताएगा। आप देख सकते हैं इसने लास्ट में हमें डिटेल दिया है कि जो ओएस रनिंग में उसकी डिटेल इसने बताई है ओएस के अकॉर्डिंग ये लाइनक्स है। हम एक बार विंडोज़ को स्कैन करके देखते हैं क्या ये हमें विंडोज़ बता रहा है। अब देखिए ये कहीं ना कहीं हमें एस्टिमेट बताता है, एक्यूरेट नहीं बताता है कि लगभग लाइनक्स है, राइट। इसी तरह से आप इसका भी आउटपुट देख पाएंगे। आप देख सकते हैं इसने आउटपुट हमें ला कर दिया है। और ओएस की यदि हम बात करें तो इसने जो ओएस गेस करा है इसको विंडोज़ 7, इसने सही करा है क्योंकि ये विंडोज़ 7 ही रनिंग में है और बाकी और डिटेल भी आप देख सकते हैं। इसने बताया कि Windows Microsoft Windows 7 XP 0, XP 1 या फिर सर्वर 2008, ये समथिंग समथिंग हमें बता रहा है। लेकिन इसकी एक्यूरेसी एक और स्विच से आप बढ़ा सकते हैं, इसको आईफोन कैपिटल ए, आप इसमें आईफोन कैपिटल ए स्विच को यूटिलाइज कर सकते हैं, जिससे ये ऑलमोस्ट सारी स्टेप्स यूज़ करेगा ओएस डिटेक्शन के लिए, वर्जन डिटेक्शन के लिए। तो मैंने इसमें कैपिटल ए यूज़ करा है, इसका आप आउटपुट देख पाएंगे।
आप देख सकते हैं इसने हमें आउटपुट ला कर दिया है और आउटपुट के अंदर यदि आप देखेंगे तो मच मोर डिटेल हमें मिला है। इसने एस एम बी की सर्विस का यूटिलाइज़ करके हमें ओ एस डिटेक्शन एक्यूरेसी के साथ दिया है। इसने बताया कि विंडोज़ सेवन का अल्टीमेट वर्जन हम यूटिलाइज़ कर रहे हैं, उसका बिल्ड भी आप देख सकते हैं। एज वेल एज पूरी इसने डिटेल दी है कि उस पीसी का जो नेम है वो भी आप देख पा रहे हैं। तो इस तरह से यदि आप कैपिटल ए स्विच को यूटिलाइज़ करेंगे तो आपको मच मोर डिटेल मिलेगी। ये Nmap की जो स्क्रिप्ट है उसको भी यूटिलाइज़ करता है और हमें आउटपुट ला कर देता है। तो आई थिंक Nmap का बेसिक यूजेस मैंने आपको बताया है। इसका यूटिलाइज़ करके हम ये पता कर सकते हैं कि उस टारगेट पीसी पर या सर्वर पर या क्लाइंट पर कितने नंबर ऑफ पोर्ट ओपन है, उन पे क्या सर्विसेज रन कर रही है और उनका वर्जन और ओएस कौन सा है। इसके आगे हम ये जानेंगे कि जो सर्विसेज हमें मिली है क्या वो वर्नेबल है, यदि वर्नेबल है तो उसे हम किस तरह से आइडेंटिफाई कर सकते हैं या वेरीफाई कर सकते हैं कि वो सर्विस वर्नेबल है या नहीं है और उसे किस तरह से हम एक्सप्लॉइट कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। यदि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करें। आप यदि मेरे चैनल पर पहली बार आए तो आप इसे सब्सक्राइब कीजिए। आप चाहते हैं कि मैं इसी तरह से आपके लिए वीडियो बनाते रहूँ तो आपका सपोर्ट मेरे लिए मायने रखता है। Thank you.